अपनी उयूब को छुपाने के लिए मैं अपनी गर्दन नहीं दूंगा सर।
मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप सुनिए, पाकिस्तान के हर शख्स को लाइन आपको किसी ने राइट दिया, आप करें।
आपने मुझे नवाज शरीफ का कजन बनाने की हिमाकत की है। आपने ये कैसे कहा कि नवाज शरीफ की मैंने मैंने नवाज शरीफ से रोटियां ली हैं? कैमरा उतारेंगे और आपका ईमान जाग जाएगा।
देखिए,
आप भी उन लोगों में से हैं
अब आप
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। आज pak media imran Khan के बारे में बात कर रहे हैं। pak media के इस ईमानदार एंकर ने आज imran Khan के बंदे की बहुत ही ज़्यादा धुलाई की है। pak media के इस एंकर ने imran Khan के बंदे से ये पूछा कि imran Khan तो हमें मोरालिटी के बारे में बोलते रहते हैं, तो सेनेट चुनाव में जो उन्होंने धांधली की है तो उस धांधली में मोरालिटी का इस्तेमाल करते हुए imran Khan को शर्म नहीं आई। तो उसी पर imran Khan का बंदा इस एंकर को नवासे का भतीजा कहने लगा और नवासे का भतीजा कहते ही पाकिस्तानी एंकर ने इस imran के बंदे की ऐसी धुलाई की है जिसे देख के आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। और फिर इस imran के बंदे की हालत ख़राब हो गई और इस imran का बंदा रोने लगा कि आप तो हमारे खिलाफ है और आप अपोजिशन मतलब कि नवाज की पार्टी को कुछ नहीं कहते। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार ना करके ये वीडियो देखते हैं।
जो चुप रहेगी जुबान खंजर लहू पुकारेगा आस्तीन का। पीटीआई का ट्रैक रिकॉर्ड है, जैसे ही किसी मामले की छानबीन शुरू होती है आप दौड़ जाते हैं फौरन स्टे ऑर्डर लेने के लिए। बीआरटी पर आपने यही हरकत फरमाई, फॉरेन फंडिंग पर जो कुछ हुआ वो दुनिया देख रही है। फैसल वावडा कानी, कानून की पेचो खम का सहारा लेकर के हमारे इस लूले लंगड़े निजाम का बेनिफिशरी बन करके बाकायदा एक नाअहल आदमी खान साहब का एतमाद लेकर के और गेट नंबर पांच से होता हुआ सेनेटर बन गया। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ख्याल आ रहा है कि अरे ये तो नाअहल था, इलेक्शन कमीशन चुप रहा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अपनी मौजूदगी का थोड़ा सा भरम रखने की अदाकारी फरमाते हुए महज पचास हजार रुपए का जुर्माना करके अपनी जान छुड़ाई। सर कुछ फरमाइएगा।
अगर आप किसी ऐसे शख्स को जिसकी, जिसको पाकिस्तान की कोर्ट्स नाअहल करार नहीं देती उसको नाअहल करते हैं, और जिनको पाकिस्तान की अदालतें सिसिलियन माफिया अंडरवर्ल्ड का डॉन करार देती हैं, उनकी तारीफ और तौसीफ और हिमायत में आपके पास लफ्जों के खजाने खत्म हो जाते हैं। आप आप सुने, आप सुने, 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 सिलसिला
नहीं सर, ये बात आपने गलत कर दी है, इसलिए आपका जवाब यहीं दफन कर देता हूं मैं। नवाज शरीफ के खिलाफ पानामा में और उससे पहले और उसके बाद मैंने नवाज शरीफ के बारे में यह तक कहा कि वो एक आदमी मेडिकल एनआरओ लेकर के खान साहब
मैं जवाब देता हूँ।
आप अपने आप को दिया हुआ है।
से खान साहब से मेडिकल एनआरओ लेकर के बैरून मुल्क गया और वहां डंडा डोली कर रहा है, झूला झूल रहा है।
अब आप, आप बैठ के मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप सुनिए, पाकिस्तान के हर शख्स को लाइन, हर शख्स को लाइन करे, इसने, इसने आप नहीं ऐसा आपको आपको किसी ने राइट दिया, आप
अपनी उयूब को छुपाने के लिए मैं अपनी गर्दन नहीं दूंगा सर। आपने मुझे नवाज शरीफ का कजन बनाने की हिमाकत की है, इसलिए मैंने आपका जवाब खाने की कोशिश की है। आप पर्सनल ना हो, मैं आपका जवाब सुनूंगा। आपने ये कैसे कहा कि नवाज शरीफ की मैंने मैंने नवाज शरीफ से रोटियां ली हैं? वो एक आदमी के जो हर मर्तबा कोर्ट में अपने एक वकील, अपने एक जर खरीद वकील को भेज करके अपनी फेस सेविंग करता रहा, आपको भी पता है।
बोलने दें, दिल बड़ा करें नूरुल आरिफीन साहब, दिल बड़ा करें।
कैमरा उतारेंगे और आपका ईमान जाग जाएगा।
देखिए
आप भी उन लोगों में से।
अब आप अब आप अपने
सर, कैमरे के सामने हक बोलें तो मैं जानूं।
ये कहना बात करें,
अगर आरफीन सिद्दीकी ने पांच रुपया नवाज शरीफ या आसिफ अली जरदारी से लिए, मैं सरकार से, चेयरमैन नैब से, वो चेयरमैन नैब जिनको हुकूमत के नहीं अपोजिशन के एहतसाब का बड़ा ख्याल रहता है, मैं अपनी गर्दन पेश करता हूं। लीजिए खान साहब से आप भी इल्तिजा कीजिए मेरे लिए।
मैं चेयरमैन आपकी नौबत नहीं आने दूंगा, आपके लिए चेयरमैन मैं खुद हूं, क्योंकि आपको किसी शख्स ने ये राइट नहीं दिया, आपको किसी शख्स ने ये राइट नहीं दिया कि आप ऐसे शख्स को जिसको पाकिस्तान अहल तो आप उसको नाअहल के आप इलेक्शन कमीशन
तीस सेकंड में, तीस सेकंड में ब्रेक हो रहा है, ब्रेक से वापस आऊंगा, आपकी <coughs> ये हसरत भी मैं पूरी करूंगा।
चलो ना यार,
नदीम कुरैशी साहब, सर मैंने अपना कॉलर आपके हाथ में दिया, शुरू कीजिए मेरा एहतसाब ऑन एयर।
देखिए आपके साथ कोई जाती इशू नहीं है। अब आपको आज के प्रोग्राम में माफी देते हैं। इज्जत इज्जत माब सिलसिला इल्जामिया के ता हयात चेयरमैन मेरे मोहतरम भाई, ये जो आप ताबड़तोड़ हमले करते हैं, मैं आपको बिल्कुल भाइयों वाली बात कर रहा हूं, हमें बगैर किसी ऑथेंटिसिटी के मुनासिब नहीं होता किसी को हम ना अहल के।
<laughs> नदीम कुरैशी साहब मुझे सुन रहे हैं ना आप?
जी मैं सुन रहा हूं, मैं सुन रहा हूं, फरमाएं फरमाएं
हाँ, मैंने ढाई मिनट का सवाल दाग दिया, उसके बाद कहेंगे आए तो फिर वो मजा नहीं आएगा, मैंने इसलिए कंफर्म किया। अच्छा सर, कहने का मतलब ये था कि अखलाकियात की बातें अगर वो करें जिसने पार्लियामेंट पे लानत भेजी हो, अखलाकियात की बातें वो करें जिसके पैरोकारों ने न सिर्फ पीटीवी पे हमला किया हो, बल्कि एक साहब तो बाकायदा इस्तिस्ना एंजॉय करते हुए पाकिस्तान के चंद बड़े मनासिब में से एक पर मुतमक्किन है इस वक्त भी हमारा जिसको कहते हैं खून दिल जलाने के काम आ रहे हैं।
जी।
सर, अखलाकियात का भाषण ऐसे लोगों से मैं क्यों लूंगा?
जब पाकिस्तान की अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
अब्दुल कादिर साहब
ये मेरा
को इंडोर्स किया,
मेरी बात का जवाब दें।
सवाल ही नहीं है।
उसको आप नहीं मानते। अब अभी कल आपके सामने कौमी असेंबली में चंद रोज पहले यूसुफ रजा गिलानी के बेटे ने की वीडियो जो आई इलेक्शन से एक दिन पहले, वहां आपका आपका जोर जुबान खामोश रहा।
यूसुफ रजा गिलानी के बेटे को फांसी देने के लिए रस्सी चाहिए तो मैं दे देता हूं, ये मेरा सवाल नहीं है ना।
ठीक है ना आरफीन भाई, मैं मैं ना मैं,
आप मुझे कहीं
अब्दुल कादिर साहब का
मैं
और ड्रैग कर रहे हैं आप।
जवाब
बात को समझ, ठीक है, जब आप बात सुनते नहीं है ना उसका मजा नहीं आता। वो कहते हैं ना जफा करोगे जफा करेंगे।
सर, ये मेरा सवाल ही नहीं है। आप फिर वही पीटीआई से होने का सबूत दिए जा रहे हैं।
ओ भाई अब्दुल कादिर साहब
मैं
मुझे पता है आपके
वाला
हूं पीटीआई
नाम के नीचे लिखा
जवाब दे।
से, मैं प्राउड फील करता हूं सर, मैं पीटीआई से हूं।
आ रहा है रहनुमा पीटीआई।
मुझे मुझे आपके आप
भाई मैं आपसे ये सवाल ही नहीं कर रहा जिसका जवाब आप मुझे दिए जा रहे हैं,
अब्दुल कादिर साहब के हवाले से
मुझे आपकी गोलाबारी
जिसका जवाब आप देने पर तुले बैठे हैं।
सवाल का जवाब दे ना।
भाई मेरा सवाल नहीं है सर, मेरा सवाल कुछ और था, मेरा सवाल कुछ और था, मेरा सवाल अखलाकियात के ऊपर था।
कर सकता मैं मैं आप गोलाबारी से मुतासिर नहीं हूँ, मैं पीटीआई का हूं, मैं पीटीआई का रहूंगा। मैं आपको मैं आपने मुझे कहा पीटीआई,
आप मुझे यूसुफ रजा गिलानी का जवाब दिए जा रहे हैं।
ये तो कोई बात नहीं है। अब आप सुनते नहीं है बात, आपने जो
अच्छा जी,
सर आप सवाल तक
आप
मुझे इजाजत,
महदूद रहिए ना, मेरा टाइम बहुत जाया हो जाएगा।
मुझे इजाजत है।
फरमाए, सवाल करें, सवाल फरमाए।
फिर दोबारा फरमाऊं तो फिर अभी तक आप कौन सा गाना सुना रहे थे मुझे किशोर कुमार का?
जी फरमाए। नहीं, मैं जो मैं तो आपसे बात कर रहा हूँ जिसका आपने जवाब मैंने इसका जवाब
नहीं, आप तो वक्त जाया कर रहे थे, मेरी समझ में आ रहा है, लेकिन मैं लोगों को ऑन एयर बता रहा हूं कि ये नॉर्मली हुकूमतों का शेवा होता है और मैं भी आपसे जवाब लेके जाऊंगा।
अच्छा, एक एक तो ना एक तो आपको अपने बारे में ये बड़ी गलतफहमी है कि आप बड़ी कोई तोप चीज है।
इखलाकियात का भाषण मैं ऐसे आदमी से क्यों सुनूं जिसने पार्लियामेंट पर लानत भेजी है?
मैं तो आपको कोई तोप चीज समझता नहीं हूं। आपको अपने बारे में बड़ी गलतफहमी है जी। ढाई मिनट का सवाल सुन के कहते हैं जवाब, मुझे आपकी सारी आवाज भी समझ आ रही है, एक चीज और भी समझ आ रही है, आप मेरा जवाब नहीं सुनना चाहते।
भाईजान, इखलाकियात का दर्स सवाल मेरा वो है, जवाब वो इनायत कीजिए।
आप समझते हैं कि पाकिस्तान की आवाम को मेरी आवाज ना पहुंचे।
आप मुझे क्या समझते हैं, ये मेरा मैटर ऑफ कंसर्न नहीं है।
मैंने नवाज शरीफ पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को तस्वीर का पोस्टमार्टम जरूर करना है।
मैं आपसे अखलाकियात के ऊपर सवाल पूछ रहा हूं और आप ड्रैग कर रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ आप ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि कितनी खूबसूरती से आप बातों की जलेबी बना सकते हैं।
मैं अगर यहाँ बैठकर आपसे सिर्फ बात करूंगा और नहीं बोलूंगा, मैं किस लिए बैठा हूं यहाँ?
मैं अगर सवाल उठा रहा हूं तो आपने मेरे बारे में एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट जारी कर दिया और मैंने आपको एहतसाब के लिए अपनी गर्दन दी, आप फिर चौरंगी छोड़ करके वहां जाकर के खड़े होकर तालियां बजा रहे हैं। तो वो गैर अखलाकी काम जो पार्लियामेंट पे लानत भेजने का किया था उसका जवाब तो दे दो sir. I love you.
Sir मेरी सुने, हमने जो स्ट्रगल की, 128 दिन का धरना दिया, उसके बाद पाकिस्तान की अवाम ने imran khan को वोट देकर ये कह दिया कि आप जो कहते थे ठीक कहते थे।
ये कहां से सुने?
अब सुनने का भी हौसला रखें।
Once upon a time there was a king who was very poor.
मैंने आपके हर सवाल का जवाब दिया है।
इन्होंने गैर
मेरी
This was your answer,
हाजिर
ज़ुबान की अगर
sir.
रहने जो
एक टांग है तो आपकी है।
Unfortunately, वक्त की कमी आड़े आ
जो
एक मेरी।
गई।
पार्लियामेंट से।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pak media के इस एंकर ने सही कहा कि imran Khan पर जब भी कोई इल्ज़ाम लगता है या imran Khan के खिलाफ कोई भी इन्वेस्टिगेशन शुरू होता है, तब imran Khan अदालत भाग जाते हैं स्टे ऑर्डर लेने के लिए। और जब नवाज शरीफ भी यही करते थे और नवाज शरीफ के नेता भी यही करते थे, तब imran Khan कहता था कि ये लोग तो चोर है और इसीलिए हर वक्त अदालत भाग जाते हैं स्टे ऑर्डर के लिए। अगर ये इतने ही बेगुनाह है तो इनको इन्वेस्टिगेशन से क्या डर है। और अभी जब नवाज शरीफ की पार्टी या अपोजिशन imran Khan के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन मांगती है तो imran Khan अदालत भाग जाता है स्टे ऑर्डर के लिए। और फॉरेन फंडिंग केस में भी imran Khan ने यही किया। फॉरेन फंडिंग केस में imran Khan के ऊपर ये आरोप था कि imran Khan ने दूसरे देशों से पैसे लिए हैं, तो इसके खिलाफ ऑपोजिशन इन्वेस्टिगेशन मांग रही थी इलेक्शन कमीशन से, तो उसके खिलाफ भी imran Khan अदालत भाग गया और अदालत में स्टे ऑर्डर उसने ले लिया। तो उसी पर imran Khan ने इस केस को सालों तक लटकाया। सालों तक imran Khan हर बार अदालत जाके स्टे ऑर्डर लेके आया। तो उसके बाद अपोजिशन कहने लगी कि आप अगर इतने बेगुनाह हैं तो आपको इन्वेस्टिगेशन से क्या डर है, और ये सही भी बात है। तो इसीलिए बहुत सारे लोगों को ये शक है कि imran Khan को बाहर से पैसे मिलते हैं, तो इसीलिए imran Khan इसके लिए इन्वेस्टिगेशन नहीं करना चाहता अपने ऊपर। तो इसीलिए imran Khan हर बार अदालत जाके स्टे ऑर्डर ले आता है ताकि उसके खिलाफ इस फॉरेन फंडिंग केस में इन्वेस्टिगेशन ना हो। तो इसीलिए pak media का ये एंकर बहुत ही ज़्यादा गुस्से में है, क्योंकि यही चीज़ चुनाव से पहले इमरान खान अपोजिशन के बारे में बोलता था। मतलब कि जब वो सरकार में थे तो वो कहते थे कि सरकार के लोग तो हर बार अदालत भाग जाते स्टे ऑर्डर के लिए जब भी उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन होती है, तो अगर वो बेगुनाह है तो उन्हें अदालत नहीं जाना चाहिए। और अभी सरकार में आने के बाद इमरान खान वही कर रहा है, तो इसीलिए तो इसीलिए pak media के एंकर ने ये चीज़ बोली है। और फैसल वावडा का केस भी बहुत ही अजीबोगरीब है। फैसल वावडा तब चुनाव जीते थे जब वो अमेरिकी सिटीजन थे। पाकिस्तान में एक आदमी को डुअल सिटीजनशिप का हक है, मतलब कि एक ही साथ वो पाकिस्तान का सिटीजन भी हो सकता है और अमेरिका का भी। तो फैसल वावडा जो पीटीआई के मंत्री है, उन्होंने चुनाव तब लड़ा था जब वो अमेरिकी सिटीजन भी थे, जो पाकिस्तान के अभी के कानून के मुताबिक इलीगल है। इमरान खान इसे भी चेंज करना चाहता है ताकि उसके बंदे भी चुनाव लड़ सके। तो इसीलिए फैसल वावडा ने जो चुनाव सीट जीता था उसके खिलाफ अदालत में केस चल रहा था और उसके खिलाफ भी फैसल वावडा ने दूसरे अदालत में जाके स्टे ऑर्डर ले लिया। तो इसीलिए pak media के एंकर ने अभी फैसल वावडा की बात की है। और फिर इमरान खान ने उसी बंदे को सेनेटर बना दिया। तो pak media का बंदा कह रहा है कि इमरान खान तो इतनी मोरालिटी की बात करता है, तो मोरालिटी क्या तब उसे याद नहीं है जब उसने इस अमेरिकन सिटीजन को जिसके खिलाफ अदालत में अभी केस चल रहा है इसे सेनेटर बना दिया। इसकी तो मंत्री की पद भी नहीं होनी चाहिए। और जो चुनाव इसने जीता था वो भी तो इलीगल हो गया है, क्योंकि ये तब तो अमेरिकी सिटीजन था, ये तो पाकिस्तानी सिटीजन भी था और अमेरिकी सिटीजन भी था। और पाकिस्तानी कानून के मुताबिक डुअल सिटीजन पाकिस्तान में चुनाव नहीं लड़ सकते। तो imran को तब मोरालिटी की याद क्यों नहीं आई? तो इसी के बारे में pak media ने ये सवाल पूछा है। और आपने अगर देखा होगा कि imran का बंदा किसी भी चीज़ का जवाब नहीं दे रहा और सिर्फ कह रहा है कि इमरान खान ने चुनाव जीता है तो आप चुप हो जाइए, क्योंकि लोगों ने वोट दिया है और imran के पास वोट है, तो आपका कोई हक नहीं बनता ये सवाल करने का। और आप नवाज शरीफ पर सवाल क्यों नहीं करते? नवाज शरीफ ने भी तो ये सब किया है, तो नवाज शरीफ ने अगर वो सब किया है तो सरकार किसकी है? इमरान खान उस पर कुछ क्यों नहीं करता? और नवाज शरीफ तो चलिए वो बाहर है, उस पर इमरान खान कुछ नहीं कर सकता। जरदारी जिसके बारे में इमरान के बंदे ने बात की है वो तो पाकिस्तान में है, उसके खिलाफ इमरान खान कुछ क्यों नहीं करता? तो इमरान के बंदे ने ये सब लोगों को सिर्फ भटकाने के लिए कहा है। इमरान का बंदा जानता है कि वो इमरान को डिफेंड नहीं कर सकता इस मामले में, तो इसीलिए वो जरदारी और नवाज शरीफ के नाम पे लोगों को भटका रहा है और कुछ नहीं।
और pak media के इस एंकर ने सही कहा कि मोरालिटी की बात करने वाला imran khan ही है जो चुनाव से पहले कहता था कि ये पाकिस्तानी पार्लियामेंट इलीगल है और यहाँ पे सारे चोर और डाकू है, और फिर उन्हीं चोर और डाकुओं को imran khan ने अपनी सरकार में शामिल कर लिया। और उस जलसे में जो imran khan ने सरकार में आने से पहले किया था, तब उसने पीटीवी पर भी हमला किया था और पीटीवी के जो स्टेशन है या हेडक्वार्टर है उसे भी कब्जे में ले लिया था कई घंटों के लिए, और उसके खिलाफ भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। और उसके साथ जो बंदे थे, मतलब कि imran के जो बंदे, उन पर भी कोई कार्रवाई हुई या नहीं वो भी मुझे ठीक से याद नहीं, क्योंकि ये बहुत पुराना मामला है। तो इसमें भी pak media के बंदे ने सही कहा कि जब पीटीवी पर हमला हो रहा था या imran पाकिस्तानी पार्लियामेंट को गाली दे रहा था, तब मोरालिटी कहाँ गई? तब उसे याद नहीं आया कि इसी पार्लियामेंट में उसे जाना है और अब तो वो पार्लियामेंट का प्रधानमंत्री बन के बैठा हुआ है। तब तो उसे चोर और डाकू याद नहीं है, तब तो उसने पार्लियामेंट को गाली नहीं दी। तो imran khan के किसी भी बात पर pak media कैसे विश्वास करे? तो pakistani media के इस एंकर ने सही सवाल किया है और imran का बंदा कुछ भी जवाब नहीं दे पा रहा, क्योंकि वो जानता है कि ये सब सच है और imran को डिफेंड नहीं कर सकता, इसीलिए वो नवाज शरीफ और जरदारी पे सारे दोष दे रहा है और कह रहा है कि आप नवाज शरीफ और जरदारी की बात करें और imran khan को छोड़ दें, क्योंकि imran khan के पास लोगों का वोट है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि आपने देखा होगा कि जब imran के बंदे ने कहा कि imran khan ने लोगों का वोट लिया है, तब पाकिस्तानी एंकर हंसने लगा, क्योंकि उसे भी पता है कि सच क्या है, imran को प्रधानमंत्री किसने बनाया है। तो चुनाव का नाटक imran khan को अब बंद कर देना चाहिए। दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.